हेलो स्टुडेंट्स, RG Studio चनल में आपका हर्दिक स्वागत है, मेरा नाम राहूल है, मैं एक टीचर हूँ, इस वीडियो में आपको National Fire Service College NFSC नागपूर के सब ओफिसर कोर्स के एड़िशन्स की जनकारी दे जा रहा हूँ 2022 के लिए और इसके लिए इंपड़न कोर्स की PDF नोट्स चलेना चाहते हैं, ओनलाइन कोर्सिंग जोइन करना चाहते हैं, 194-1151-3974 पर वाटसप कर सकते हैं, और कॉम्प्रेटर एक्जरम्स की तरीक लिए वाटसप ग्रूप बना रखा है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप् सर्विस कॉलेज नागपुर के जो सब ओफिसर कोर्स का एड्मिसन होना है, 2022 के लिए जो टेंटेटिव सेडिल है, उसके बारे में मैं आपको बता रहा हूं, नेशनल फाय सर्विस कॉलेज एफ़स सब ओफिसर कोर्स फोर फायर ट्रेनिंग फोर दा कंडिडेट्स वो हैब कॉप्रिटेड ग्रेशन डिग्री और डिप्लोमा प्रोग्राम इंजिनरिंग तो जिन काडिडेट्स ने ग्रेशन की डिग्री करही है या फिर तीन साल का जो परो टेक्निक का डिप्लोमा किया है, वो इसके लिए इलिजबल होते हैं, नेशनल फाय सर्विस कॉलेज नाग में 33 स्टुडेंट्स होते हैं, इसके लिए ओल इंडिया लेबल का इंट्रेंस एक्जाम होता है, जिसमें की अब्जेक्टिव टाइप कोस्टन्स आते हैं, इलिजबल कंडिडेट्स कैन अप्लाई थ्रोड फॉर्म्स अबलेबल अट पोर्टल एंड मस्क सब्मिटर, प्र और यहां पर जो सब्जेक्ट आते हैं, उसमें जन्रल नॉलिज, जन्रल इंग्लिज और फिजिक्स साइन्स में, फिजिक्स और केमिस्ट्री की कोस्टन्स आते हैं, फोर सब ऑफिसर इंट्रेंस एक्जाम 2022, ऑनलाइन अप्लिकेशन फॉर्म में रिलीज तिल लास्ट वीक अप्लिकेशन बाइलास्ट वीक ऑफ सब्टेमबर 2022 तो इसमें ऑनलाइन अप्लाइक कर सकते हों, इसकी जो हाड कॉपी है वो इस्टिट्टिट्ट पे बैश सकते हैं, इसके लिए जो डेट है वो सेतमबर 2022 2022 के लास्ट वीक हो सकती है, ओनली दा क्डिटेट्स पान इलिज तेस्ट के लिए, कंडिडेट्स वॉट्लिस्टेड बेसिस भी सब्रट नोगिकल टैस्ट विल भी फर्दर कॉल्ड फॉर मेडिकल टैस्ट राउंड तो जो कंडेट्स होंगे return test के भी इस पे उनको medical test के लिए बलाए जाएगा list of finally selected candidates will be uploaded to the college portal तो जो college की website है उस पे जो finally selected students होंगे उनकी list available होगी और email के दोरह उने जंकारी बेजी जाती है जो finally selected students होते हैं यहाँ पे eligibility table के बारे में आपको पता दूँ कोर्स है यहाँ पे कोर्स की जंकारी है इंटेक eligibility और selection criteria इसमें sub-officer course होता है इसमें 30 या 33 seats होती है यहाँ यह eligibility होती है इसमें graduate or diploma in engineering selection criteria जो है यह all India entrance exam for sub-officer course all India level का entrance exam की बाइस पे selection होता है यहाँ पे जो important points है document verification will be conducted on last week of number tentative tentatively तो जो entrance exam की बाद जो document verification के लिए जो credit को बलाए जाएगा वो last week of November 2022 तक बलाए जा सकता है center for intern test में भी जो examination center होता है वो कभी-कभी नागपूर में होता है के बल या फिर जो major cities है देली नागपूर चेननाई कोलकता और बंबई इनमें exam का center होता है applicants must be between the job 18 and 25 जोन जन्वरी 1 तो इसमें जो age criteria है वो 18 से 25 साल तक होता है अपर age limit is relax up to five years for SCST and three years for OBC candidates SCST के candidates को five years की और OBC candidates को three years के हाँ पर relaxation होता है इसके बाद है यहाँ पर physical and medical standard requirement for all courses जो physical और medical standard है इसमे नेशनल फाय सर्विस कोलेज के सब अफिसर कोर्स के लिए physical standard में standard males females तो standard की जनकार cabbage male and females के लिए 35 cm होना चाहिए मेल के लिए 165 cm होना चाहिए कम से गम वेट जो है मेल्स के लिए 50 kg कम से कम और female के लिए 46 kg नोट्य यहां पर इन केस ऑप मेल it is relaxed up to 5 cm for یہ क्याँ जो में की केस में जो हाइट होगी रिलेक्सेशन होगा हाइट में 5 cm के लिए असमेश के लिए 5 cm का असमेश गोरखाज और गरवाल के लिए 5 cm का रिलेक्सेशन होगा and members of schedule caste and to find 5 cm और सेडूल कास्ट और फिमेल्स के लिए 2.5 cm का जो मेडिकल स्टेंडर्स हैं आई साइट बैटर आई विडाउट एड जो बैटर आई विडाउट एड होगी वह 6x6 आई साइट वर्स आई वह गी 6x12 color vision no color blindness color blindness नहीं नहीं चाहिए नौकनी flat feet squinting eyes and stammering not allowed तो नौकनी flat feet squinting eyes और stammering जो है वो नहीं है यहाँ पर आपको information दी गई है नेशनल फायर सर्विस कॉलेज नाखपूर के जो 2022 का जो सैड्यूल है टेंटेटिव जह समभाविश सैड्यूल है इसके बारे में बताए गया है तो जो इसके लिए admission लेना आते हैं वह इंट्रेश topics अभी से स्टाइड कर सकते हैं और जो कर सकते हैं और की जिसके लिए डिस्क्रिप्स बॉक्स में मिल जाएगा चैनल को सब्सक्राइब अबसकर लें ताकि इंपड़ान कोशन के वीडियो मिलते रहें और वेबिन जॉब्स और इंडिशन्स के रहें उसकी जनकारी मिलती रहें वीडियो को लाइक शेयर और कमेंच जिरू कीजेगा वीडियो आएगाद